नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों 7 November 2023 Rajasthan Current Affairs का। इस सेशन में Rajasthan Current Affairs से संबंधित जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं उनकी जानकारी मैं आपके साथ साझा करूंगा। साथ ही उन प्रश्नों से जुड़े जो महत्वपूर्ण तथ्य होंगे उनकी भी जानकारी मैं आपके साथ साझा करूंगा। और अंत में पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे साथियों अपने राजस्थान जीके के। सेशन आपको पसंद आए तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों में इसे शेयर कीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथियों पीडीएफ का लिंक लगा दिया जाएगा, वहां से आप आसानी से डाउनलोड कर पाओगे। तो शुरुआत करेंगे साथियों पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, आपसे पूछा गया है सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में प्रदेश के रजत चौहान है, इन्होंने कौन सा पदक जीता है? तो आंसर होगा रजत जीता है किसने? रजत चौहान ने। सैंतीसवें जो राष्ट्रीय खेल हैं उसमें प्रदेश के रजत चौहान ने कौन सा पदक जीता है? तो आंसर होगा रजत पदक इन्होंने अपने नाम किया है। कौन सा? रजत पदक इन्होंने अपने नाम किया है। ये क्या है? एक अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाज है, ये भी अपने को पता होना चाहिए। ये तीरंदाज हैं और इन्होंने रजत पदक अपने नाम किया है। जो व्यक्तिगत श्रेणी थी साथियों उसमें इन्होंने तीरंदाजी में रजत पदक अपने नाम किया है। वहीं महिलाओं में प्रिया गुजर ने भी रजत पदक अपने नाम किया है, यानी महिलाओं में प्रिया गुजर है उसने भी जो साथियों रजत पदक अपने नाम किया है। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में प्रदेश के रजत चौहान ने कौन सा पदक जीता? तो आंसर होगा रजत पदक इन्होंने जीता है। कौन सी? व्यक्तिगत तीरंदाजी प्रतियोगिता में। और इसके अलावा वहीं महिलाओं में प्रिया गुजर है उसने रजत पदक अपने नाम किया है। आगे है केंद्रीय दूरसंचार विभाग द्वारा प्रदेश के कितने उच्च शिक्षण संस्थानों में पांचवी पीढ़ी की 5G टेस्टिंग लैबें खोली जा रही है? केंद्रीय दूरसंचार विभाग द्वारा प्रदेश के कितने उच्च शिक्षण संस्थानों में पांचवी पीढ़ी की 5G टेस्टिंग लैब खोली जा रही है? तो आंसर होगा पांच है। पांच जो शिक्षण संस्थान है उसमें जो ये टेस्टिंग लैब है जो खोली जा रही है वो कौन से हैं? आईआईटी जोधपुर है, आईआईटी जोधपुर हो गया, और हो गया बिट्स, बिट्स पिलानी, और है साथियों हो गया अपना एमएनआईटी जयपुर, एमएनआईटी जयपुर हो गया। और इसके अलावा हो गया साथियों एक एमबीएम जोधपुर, एमबीएम जोधपुर का हो गया, और ये वनस्थली विद्यापीठ निवाई टोंक हो गई। यानी पांचों में खोला जा रहा है 5G टेस्टिंग लैब खोली जा रही है। पांच कौन कौन से हैं? आईआईटी जोधपुर हो गया, एमएनआईटी जोधपुर हो गया, बिट्स पिलानी हो गया, एमबीएम जोधपुर हो गया, वनस्थली विद्यापीठ निवाई टोंक है हो गया। इन पांच शिक्षण संस्थानों में है जो five testing, five G testing लैब खोली जा रही है। आगे है अगला क्वेश्चन आपके सामने कि हाल ही में मोमासर उत्सव किस जिले में बनाया मनाया गया? किस जिले में मनाया गया? मोमासर उत्सव है जो किस जिले में मनाया गया? तो आंसर होगा बीकानेर में। कहां पर है? बीकानेर में मनाया गया। मोमासर उत्सव किस जिले में मनाया गया? तो आंसर होगा बीकानेर में मनाया गया। तीन से पांच नवंबर तक, तीन से पांच नवंबर तक है जो इसको बनाया गया था। तीन से पांच नवंबर तक इसको मनाया गया था। और इसका जो आयोजन है वो जाजम फाउंडेशन के द्वारा किया गया। इसका आयोजन है जो जाजम फाउंडेशन है उसके द्वारा किया गया। जाजम फाउंडेशन के द्वारा इसका आयोजन किया गया, ये भी हमें पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने है साथियों, सैंतीसवें नेशनल गेम्स में राजस्थान की तीरंदाजी की महिला कंपाउंड टीम ने कौन सा पदक अपने नाम किया? तो आंसर होगा गोल्ड। इन्होंने गोल्ड जीता है सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में। सैंतीसवें नेशनल गेम्स में राजस्थान की तीरंदाजी की महिला कंपाउंड टीम ने कौन सा पदक अपने नाम किया? तो आंसर होगा गोल्ड इन्होंने जीता है, ये अपने को पता होना चाहिए। आगे है साथियों अगला क्वेश्चन की हाल ही में केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडल की ओर से जारी डाटा के अनुसार प्रदेश के किस जिले की जो वायु है वो सबसे प्रदूषित है? तो आंसर है हनुमानगढ़ की। हाल ही में केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडल की ओर से जारी डाटा के अनुसार प्रदेश के किस जिले की वायु है जो सबसे प्रदूषित है? तो आंसर है हनुमानगढ़ जिले की जो वायु है वो सबसे प्रदूषित है मानी गई है साथियों। और इसके अलावा जो राजस्थान के जो तैंतीस जिले हैं उसमें से तीस जिलों की जो वायु गुणवत्ता है वो निम्न स्तर पर है, यानी तैंतीस जिलों में से तीस जिलों की जो वायु गुणवत्ता है वो निम्न स्तर पर है। और सबसे ज्यादा अगर खराब वायु है तो वो है हनुमानगढ़ जिले की। आगे बढ़ेंगे साथियों, राजस्थान, अब ये थे Rajasthan Current Affairs के महत्वपूर्ण क्वेश्चन, वो मैंने आपके साथ शेयर किए। अब आपने देखेंगे राजस्थान जीके के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है, मंगला भाग्यम शक्ति एवं ऐश्वर्या का संबंध है, तो ये बाड़मेर सांचौर बेसिन में खोजे गए तेल क्षेत्रों के नाम है। ये क्वेश्चन साथियों लगातार प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा जा रहा है। मंगला भाग्यम शक्ति एवं ऐश्वर्या का संबंध किससे है? तो आंसर होगा बाड़मेर सांचौर बेसिन में खोजे गए तेल क्षेत्र से है। अगला क्वेश्चन है कि भाग्यम तेल कुआं किस जिले में स्थित है? तो आंसर है बाड़मेर में। भाग्यम तेल कुआं कहाँ स्थित है? तो आंसर होगा बाड़मेर में स्थित है। राजस्थान में पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र कितने जिलों में फैला हुआ है? तो आंसर है चौदह जिलों में फैला हुआ है। कितने जिलों में फैला हुआ है? आंसर है चौदह जिलों में फैला हुआ है।
आगे है अगला क्वेश्चन, सांदेवाला कुएं में खनिज तेल मिलने का पता चला किस जिले में है? तो आंसर होगा ये जैसलमेर जिले में है। सांदेवाला कुआं है जो उसमें खनिज तेल मिलने के पता चला था, ये किस जिले में है? तो आंसर होगा जैसलमेर जिले में है। आगे है साथियों HPCL Rajasthan refinery limited कहाँ स्थित है? तो आंसर है बाड़मेर में। कहाँ स्थित है? तो आंसर होगा बाड़मेर जिले में स्थित है। कौन सी HPCL Rajasthan refinery limited कहाँ स्थित है? तो आंसर है बाड़मेर में स्थित है। तो साथियों ये Rajasthan Current Affairs के साथ मैं आपके साथ राजस्थान जीके के जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं वो शेयर करता हूँ। ये सेशन आपको पसंद आ रहा है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। पीडीएफ का लिंक है साथियों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर पाओगे। इसके अलावा साथियों इंस्टाग्राम पर भी हमसे जुड़िए, वहां पर है डेली जो Rajasthan Current Affairs व India current affairs one liner में शेयर किया जाता है। इसके अलावा जो सरकारी भर्तियां होती हैं उनसे जुड़ी हुई जो भी महत्वपूर्ण जानकारी होती है वो शॉर्ट वीडियो के रूप से इंस्टाग्राम पर शेयर की जाती है। तो इंस्टाग्राम पर भी हमसे जुड़िएगा और इसे सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा।